दोस्तो यह काड़ा आपके शरीर से शुगर को जड़ से खतम करने की ताकत रखता है चाहिए आपको शुगर 3.500 हो या 4.500 पहले दिन से ही इसमें आपको ये आराम देना शुरू कर देता है और इसके लगातार 5-6 महीने के इस्तमाल से शुगर सरीर से जड़ से खतम हो जाता है नमस्कार दोस्तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक ऐसा ऐरवेदिक काड़ा जिसके लगातार 5-6 महीने के इस्तमाल से आपकी डायबेटीज की समस्या जड़ से खतम हो जाती है इतना ही नहीं ये आपकी immunity को बढ़ाने का काम भी करता है दोस्तों क्या आपको पता है कि करोना वाइरस से मरने वालों में सबसे ज़्यादा वो लोग हैं जिनको diabetes यानि sugar की बिमारी थी क्योंकि जिस भी व्यक्ति को diabetes यानि sugar की बिमारी होती है उसकी immunity बहुत कमजोर हो जाती है जिसके कारण उनका शरीर करोना वाइरस से नहीं लड़ पाता और वो इनसान करोना की वजह से अपना दम तोड़ने लगता है यह कारण diabetes को तो कंट्रोल करता ही है लेकिन इसके साथ साथ यह immunity को इतना बढ़ा देता है इतनी strong कर देता है कि आपका शरीर वाइरस से लड़ने की ताकत पैदा करने लगता है और आपके शरीर पर करोना वाइरस का कोई असर नहीं होता इसलिए मैं आपसे एक request करता हूँ कि इस वीडियो को हर उस इनसान तक जरूर पहुचाएं जिसे diabetes है क्योंकि आज आपका एक share किसी की जिन्दगी बचा सकता है जिसको diabetes है उसकी जिन्दगी बचा सकता है इसलिए आपसे हाथ जोड़कर request है कि अपने जितने भी जानने वाले हैं उनके साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करें क्या पता आपका एक share किस की जान बचा दे तो चलिए आए बढ़ते हैं आगे जानते हैं काड़ा कैसे बनाना है इसके लिए आपने एक steel के बरतन का उपयोग कर मेथी दाना शरीर में natural तरीके से insulin बनाता है और शरीर में diabetes के cells को जड़ से खतम करने की ताकत रखता है अगर आप मेथी दाने के पानी का इस्तमाल रोजाना करते हैं तो 5-6 महीने में आपका जो diabetes है वो बिल्कुल जड़ से खतम हो जाता है तो इसलिए इस काड़े के अंद शरीर के digestion को ठीक करता है यह हमारी immunity को बढ़ाता है और सौफ की वजह से हमारे pancreas के अंदर insulin का निर्मान होता है जो diabetes को कंट्रोल करने में एहम भूमी का निभाता है अब हमने इसमें थोड़ी सी दालचेनी डालनी है दालचेनी शरीर की detoxification करती है यह शरीर में insulin बनाती है इसका सेवन करने से immunity कई गुना बढ़ जाती है दोस्तो यह तीनों चीज़ें इसके अंदर डालकर हमने काड़े को उबलने के लिए छोड़ देना है और आपने इसको तब तक उबालना है जब तक पानी आधा ने रह जाए यानि कम से कम जो आपने 300 ml पानी लिया था जब तो गो 1500 ml ना रह जाए इसको बलने दें तो चलिए दोस्तो जब तक यह काड़ा बनता है हम जान लेते हैं कि इस काड़े के आपके शरीर के उपर और कैके फाइदे हो सकते हैं immunity को बढ़ाता है दोस्तो जैसे मैंने आपको पहले बताया कि यह काड़ा आपके शरीर की immunity को बढ़ाता है और करोना जैसे महामारी के समय में हर व्यक्ती की immunity strong होना बहत ज़रूरी है तो इसलिए ज़रूरी नहीं कि आपको अगर diabetes है तभी आप इस काड़े का सेवन करें वै दोस्तो जोडों में दर्द देखा गया है कि वात रोग की वज़े से होता है वात यानि हावा से बनने वाले रोग लेकिन जो एक काड़ा है ये आपके शरीर के अंदर जितने भी वात के रोग होते हैं उनको खतम करता है आपके जोडों के अंदर जो दर्द होता है उसको खत दोस्तो आखें कुदरत के द्वारा दिया गया एक अनमोल तोफा है इसकी कीमत वही इनसान जादा समझता है जिसके पास यह नहीं होती तो दोस्तो आप अगर अपनी आखों की रोशनी बढ़ाना चाहते हैं और लंबे समय तक इस प्रकरती को देखना चाहते हैं इस प्रकरत तो कुछ भी नहीं क्योंकि जब तक हम जो कुछ खा रहे हैं वो अच्छे से शरीर में हजम नहीं होगा तो उसका कोई फाइदा नहीं वो आपके शरीर में लगेगा ही नहीं इसलिए शरीर का डइजेशन ठीक होना हमारे स्वास्थे ऐबी अच्छा है और हमारे शरीर में खाया पिया लगे उसके लिए भी अच्छा है तो डाइजेशन को ठीक करने के लिए आप इस काड़े का सेवन कर सकते हैं एक सब ताह में डाइजेशन से रिलेटिड किसी भी तरह की प्रोबलम आपको हो वो जड़ से खतम हो जाती है तो दोस्तो लीजिए अब हमारा यह काड अगर ऐसा कोई सुगर का व्यक्ति 5-6 महिने तक लगतार कर लेता है तो उसकी डाइबिटीज की समस्य है वो जड़ से खतम हो जाती है सिर्फ 5-6 महिनों के अंदर और यह एक से दो दिन के अंदर ही डाइबिटीज को कंट्रोल भी कर लेता है और इसके साथ-साथ यह आपक प्रतिफिल्वदीज के अंदर आपकी रोगपरतिरोदक्षमता को इतना बढ़ा देता है कि आप करोच जैसे रोगों से अपने शरीर का बचाव कर सकते हैं और जिन लोगों को करोचा है अगर वो इसका सेवन करें तो उनके शरीर में ताकत में